Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 3 July 2021 और देख लेते हैं Indian Express की इंपॉर्टेंट न्यूज़ और Explained page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम Discuss करेंगे। फर्स्ट जो न्यूज़ Discuss करेंगे वो ये है कि इंडियन मिशन पे भी पाकिस्तान में ड्रोन्स को पहले भेजा गया है। जब एक मीटिंग हो रही थी, एक गैदरिंग थी जिसमें दूसरे कंट्रीज़ के जो मिशंस हैं, हाई कमीशन के जो इंडिविजुअल्स हैं, जो डिप्लोमेट्स हैं डिप्लॉयड है पाकिस्तान में, वहाँ पर भी रेकी की गई थी। तो डाउट ये आ रहा है कि पाकिस्तान का हाथ था या नहीं। तो एक छोटी सी एक चीज़ है, ये देख लेंगे। दूसरा हम जो न्यूज़ Discuss करेंगे वो ये कि अब वैक्सीनेशन की पॉलिसी में चेंज है, वो ये कि जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको भी अब अलाउ किया जा रहा है कि हाँ वो इन्फॉर्म्ड चॉइस के बेसिस पे कि हाँ वो जानबूझ के खुद चाह रही हैं कि हाँ वैक्सीन ले, तो उसके अप्रूवल की बात कर दी गई है। ओके, और इसके अलावा जो chief F chief of defence staff है उन्होंने इंडियन एयरफोर्स के लिए कहा कि इंडियन एयरफोर्स एक सपोर्टिंग आर्म है हमारे डिफेंस सिस्टम की बात करें तो। ऐसे में थोड़ा सा डिस्प्यूट सा चल पड़ा है क्योंकि एयरफोर्स अपने आप में तीन की पिलर्स में से एक है, एयरफोर्स, आर्मी और नेवी की बात करें तो। तो ऐसे में आपके हमारे लिए कंटेक्स्ट क्या है वो तो मैटर नहीं करता। अब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के बारे में आपको पढ़ना है, ध्यान से पढ़ें। इसके अलावा पेज नंबर थ्री पे राजस्थान से रिलेटेड एक न्यूज़ है जो लास्ट में देखेंगे। इसके अलावा हीट वेव की एक न्यूज़ और है इसी पेज पे, ये भी देखेंगे। इसके आगे ये न्यूज़ है यहाँ पर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित, उसमें कंट्रोवर्सी निकल के आ रही है अरुणाचल प्रदेश में, जानेंगे क्या है कंट्रोवर्सी। और लद्दाख और कारगिल यहाँ पर क्या अभी इशू चल रहा है, अभी क्या डिमांड की जा रही है, इससे रिलेटेड Explained page पे भी आर्टिकल है, उसको भी डिटेल में देख लेंगे। ठीक है, ये देखिए आपके सामने ये Explained page पे Leh, लद्दाख और कारगिल, इस वाले मुद्दे को हम डिटेल में जानेंगे। इसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ पीछे भी रह गई है जिसको आप खुद से देखोगे, वो है ये, जिसमें आपको खुद को देखना है कि जो रिटायरमेंट है जजेस का हाई सुप्रीम कोर्ट से, ठीक है, उसके लिए क्या प्रोविजंस किए हुए हैं, क्योंकि अभी एक रिटायर हुए हैं जज जिनका नाम है अशोक भूषण जी, ठीक है, तो उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट्स में अपना पार्टिसिपेशन दिया है। तो पार्टिसिपेशन किस में दिया था वो तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हमारे लिए इसका स्टैटिक पोर्शन देखना कि हाँ सुप्रीम कोर्ट के जजेस से रिलेटेड क्या प्रोविज़न है रिटायरमेंट को लेकर के। ओके, तो आप एम लक्ष्मीकांत से ज़रूर देखना, यहाँ पर हम Discuss नहीं करेंगे। इसके आगे Explained page पे केवल एक आर्टिकल हम देखने वाले हैं जो मैं आपको बता चुका हूँ। ये प्रेग्नेंट वुमेन एंड वैक्सीनेशन वाला बिल्कुल नहीं Discuss करेंगे। इसमें जो सर्वे है उसके बारे में बताया हुआ है। 94% कैंसर पेशेंट्स के ऊपर जो कोविड वैक्सीन है उसने अच्छे से परफॉर्म किया है, रिस्पॉन्स अच्छा है, पर 6% अभी भी कहीं ना कहीं डाउट में है ना, तो उसको लेकर के है, बिल्कुल काम का नहीं है। Leh लद्दाख वाला मुद्दा आपको बता ही दिया मैंने, वो हम देख ही लेंगे। वर्ल्ड पेज पे हम देखें तो अफगानिस्तान से यूएसए विड्रॉ कर रहा है और उसमें इफेक्टिवली एंडिंग अपने ऑपरेशंस को एंड कर रहा है, और बगराम एयरबेस से एयरबेस को हैंडओवर कर दिया गया है अफगानिस्तान को लगभग 20 साल बाद में, क्योंकि 2001 में अफगानिस्तान में एंट्री हुई थी यूएसए की।
इसके अलावा जो न्यूज़ है वो है चाइना देखो अपनी न्यूक्लियर ऑप्शंस को लगातार इंक्रीज़ कर रहा है, देखेंगे क्या है पूरा मुद्दा। और इसके अलावा एक न्यूज़ और है वर्ल्ड पेज पे, ये देखिए यहाँ पर कि यूएसए में नया बिल इंट्रोड्यूस किया गया है जिसमें पॉइंट क्या है कि जो भी नॉन इमिग्रेंट वीज़ाज के बेसिस पे, मान लो एक इंडिविजुअल है टेक्निकल लाइन से बिलोंग करता है, तो उसके साथ में जो भी डिपेंडेंट जाते हैं तो वहाँ पर वो यूएसए में सेटल होते हैं, तो उनके बच्चे जब 21 साल के हो जाते हैं तो यूएसए से उनको रिटर्न होना पड़ता है अपने नेटिव कंट्री में। तो ऐसे में उस 21 साल वाले जो बच्चे को वहीं पर रहने की व्यवस्था करे, इसके लिए ये बिल है, जानेंगे पूरा मुद्दा। इसके अलावा ये भी देखेंगे कि ऑनलाइन हरासमेंट से रिलेटेड क्या मुद्दा है ये। इकोनॉमी पेज पे एक तो है यहाँ पर, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा मैं कि एक्सपोर्ट राइज होता हुआ दिखाई दे रहा है वो, और फेसबुक ने भी अपनी अपनी पहले मंथ की रिपोर्ट शो की है कि किस तरीके से आ, ये जो नई जो IT rules आए हैं उनके बेसिस पे फेसबुक ने क्या चीज़ें चेक की हैं, ठीक है, वो देखेंगे। इधर एक इंपॉर्टेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी है, that is Central Electricity Regulatory Commission, इसके बारे में आपको खुद से पढ़ना है, बड़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है ये। फिर हम देखेंगे India ने देखो OECD और G twenty countries के अंदर जो कंसेंसस चल रहा है कि टैक्स को लेकर के क्या करना चाहिए, तो उसमें दो मेन बातें आ रही हैं, वो आर्टिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखेंगे। एमएसएमईज को आप देखो अभी एक तरीके से एमएसएमईज की कैटेगरी में डाल दिया गया है रिटेल और होलसेल को। इससे क्या हो जाएगा कि जो आरबीआई के द्वारा गाइडलाइंस दी जाती है कॉमर्शियल बैंक्स को, जिसमें आप प्रायोरिटी लेंडिंग की बात करते हो, ठीक है, प्रायोरिटी लेंडिंग की कैटेगरी में डाल दिया जाएगा, तो लोन लेने में परेशानियां नहीं होगी रिटेलर्स को और होलसेलर्स को। इसके अलावा एक है DPIIT ने अपोज किया है जो भी रिलीफ अभी प्रोवाइड की गई थी, जो भी टेक्निकल कंपनियां India की है और चाइनीज़ काउंटर पार्ट्स के साथ में उन्होंने एंगेज करना शुरू किया है, तो उसको लेकर के आर्टिकल है, थोड़ा सा इसमें भी देख लेंगे। स्पोर्ट्स पेज पे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट में देख लेंगे इसको, ठीक है, आप देखते हैं डिटेल में। फर्स्ट न्यूज़ है देखो कि जम्मू कश्मीर में अभी जम्मू में एयरफोर्स स्टेशन के ऊपर अभी अटैक जो हुआ था एयरफोर्स बेस पे ड्रोन्स के द्वारा आईईडी वहाँ पर ड्रॉप किए गए थे, तो इसमें दो हमारे एयरफोर्स पर्सनल को इंजरी हुई थी। तो देखो डाउट तो एक तो लश्कर ए तैयबा पे है, दूसरा पाकिस्तान का भी इसमें हाथ हो सकता है, ये बात कही है Director General of Police Jammu and Kashmir ने। दूसरा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स अपनी तरफ से प्रोबिंग में है कि दोबारा से ऐसा कुछ ना हो, ठीक है। और इससे पहले डाउट क्या आ रहा है कि पाकिस्तान का हाथ था या नहीं, इसमें यह आ रहा है कि पाकिस्तान में अभी कुछ दिनों पहले, ठीक है, जून सत्ताईस की, जून सत्ताईस के टाइम पे तो देखो जम्मू बेस पे हुआ ही था ये संडे वाले दिन, ठीक है। इसके अलावा आप देखो कि वहाँ पे पाकिस्तान में हाई कमीशन जो है India का, जहाँ पर हमारे डिप्लोमेट्स डिप्लॉयड हैं और दूसरे कंट्रीज़ के डिप्लोमेट्स हैं वो भी इकट्ठे हुए थे, और किस चीज़ को याद करने के।
वो इस चीज़ के लिए था, सॉरी मैं आ, थोड़ी सी आ, देख लेते हैं। हम्म, India India at 75 इस पॉइंट को कि India से 75 साल हो जाएंगे इंडिपेंडेंट हुए, अभी 75वां साल 15 अगस्त से शुरू हो जाएगा, तो उस चीज़ को कमेमोरेट करने के लिए इकट्ठे हुए थे। तो वहाँ पर भी ड्रोन से रेकी की गई थी पाकिस्तान में। तो ऐसे में पाकिस्तानी नेशनल्स का हाथ हो, ये एक सवाल है। दूसरी चीज़, वहाँ पर जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अभी भी देखो उन पर प्रॉपर लगाम नहीं लगा पाए लगा पा रहा पाकिस्तान, जिसका सबसे बेस्ट पॉइंट क्या है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने अभी तक भी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है। तो देखने वाली बात है कि क्या हो, क्या है मेन मुद्दा, इसके पूरे अटैक के पीछे किसका आता है, थोड़ा इन्वेस्टिगेशन और होनी ज़रूरी है। पर हाँ, स्ट्रॉन्ग एक आ रहा है कि हाँ सस्पिशन जो बन रहा है वो लश्कर तैयबा और उसमें पाकिस्तान का हाथ भी कहीं ना कहीं माना जा रहा है। आगे चलते हैं। देखो वैक्सीन के लिए अब औरतों को भी अलाउ कर दिया है कि हाँ वो अगर प्रेग्नेंट है तो उस टाइम पर भी वैक्सीन ले सकती हैं, बट इन्फॉर्म्ड चॉइस होगी कि उनको बता दिया जाएगा कि उनको कैसा महसूस होगा, तो ऐसे में वो खुद सोच समझ करके फिर डिसीजन लेंगे, ऐसा नहीं कि मैंडेटरी कर दिया। तो ऐसे में आप देख सकते हो कि अब India में पूरी एडल्ट पॉपुलेशन को वैक्सीनेशन के लिए अप्रूवल दे दिया गया है कि हाँ वैक्सीनेशन लिया जा सकता है। और ये रिकमेंडेशन किसके द्वारा की दी गई है, national technical advisory group on immunisation NTAGI के द्वारा, ठीक है, कि प्रेग्नेंट वुमेन हैं उनको भी आप अलाउ कर सकते हो, पर हाँ इन्फॉर्म्ड चॉइस कि हाँ वो सोच समझ के आगे बढ़े। ओके, इसमें देखो कौन कौन से इंस्टीट्यूशन और इन्वॉल्व है वो यहाँ पर है, पर आपको एक बार ये देखना है national national technical advisory group on immunisation, इसके बारे में आपको थोड़ा पढ़ने की ज़रूरत है, जो ज़रूर पढ़ लेना। आगे चलते हैं। नॉर्थ और नॉर्थ वेस्ट India में देखो स्कॉर्चेस फील हुए हैं हीट वेव के, ज़बरदस्त गर्मी पड़ी है। और चूरू राजस्थान में एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर तो टेम्परेचर 43.6 डिग्री सेल्सियस पहुँच गया, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे में कल हमने एक न्यूज़ भी देखी थी कि नॉर्थ अमेरिका, जहाँ पर कनाडा और यूएस में तो 500 के लगभग लोगों की डेथ भी हो गई है इस गर्मी के चलते। तो यहाँ पर तो देखो डेटा बताया हुआ है मेनली। अब आपके लिए जो पॉइंट है वो ये कि इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा हीट वेव कब कंसिडर की जाती है, क्या टेम्परेचर वेरिएशन होगा जिसके चलते पहाड़ियों में हीट वेव बोल दी जाएगी, क्या टेम्परेचर वेरिएशन होगा जिसके चलते प्लेन्स में हीट वेव कंसिडर कर ली जाएगी। तो ये आपको थोड़ा सा रीड आउट करना है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बाकी चीज़ें तो देखो यहाँ पर ये है कि भाई थोड़ा बहुत बारिश आने में अभी 5-7 दिन और लगेंगे, अभी तक कोई फोरकास्ट नहीं है आईएमडी की। इसके अलावा देखो कि थोड़े बहुत बादल आए, ठीक है, ग्रे लाइट लाइट रेन तो उन्होंने की तो थोड़ी रिलीफ मिली, वो सारी चीज़ें देखो हमारी इतनी काम की है नहीं। पर हाँ, आपकी जो क्लास 11th की एनसीईआरटी की बुक है ना, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स वाली, उस बुक वा-, उस बुक में से आपको क्लाउड्स के टाइप ज़रूर पढ़ लेने हैं। आजकल क्लाइमेट पे क्वेश्चन बहुत पूछ रही है UPSC प्रीलिम्स में, ध्यान रखें आप, ठीक है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। ये देखो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आता है, जो कि बॉर्डर एरियाज में रोड कंस्ट्रक्शन का काम भी करता है। तो साथ में ये ऑर्गेनाइजेशन आप देखोगे हमारे जो पड़ोसी देश हैं जैसे बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, इन देशों में भी रोड कंस्ट्रक्शन के लिए एग्रीमेंट्स को अप्रूवल मिलने के बाद में वहाँ पर रोड कंस्ट्रक्शन किया जाता है। तो बेसिकली कंट्रोवर्सी है अरुणाचल प्रदेश में एक रोड लिंक को लेकर के, जहाँ पर जिस कंट्रोवर्सी में चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू, वहाँ के जो प्राइम चीफ मिनिस्टर हैं अरुणाचल प्रदेश के वो, और यूनियन मिनिस्टर है किरेन रिजिजू जो कि अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, बोले इन्होंने जानबूझ करके विलफुल वायलेशन किए हैं बहुत सारे कानूनों का और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का। अब वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या हैं वो तो देखो यहाँ पे डिटेल बताई हुई है नहीं। और जो रोड है जिसका कंस्ट्रक्शन अभी कर रहा था ये बी आर ओ, तो उस रोड का अगर देखो तो नाम है यहाँ पर आप देख सकते हो, एक सेकेंड आप देखिए, ये देख सकते हो आप हैं किमिन पोतिन रोड, ठीक है। हुआ क्या है कि यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में पुमपुम पारा डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, पुमपुम पारे डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर कंट्रोवर्सी तब राइज होती है कि border road and organise B R O ने वहाँ पर एक गांव ये किमिन जो है उसको नाम बदल करके बिलगढ़ लिख दिया। अब ये नाम जो चेंज होते हैं किसी भी ऐसे रीजन में या स्टेट का रीनेमिंग होना, डिलिमिटेशन या फिर बाउंड्रीज का चेंज होना, ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बेसिस पे होना चाहिए। अगर ये इस तरीके से एडमिनिस्ट्रेटिव फॉल्ट्स के चलते होता है तो ये टेंशन क्रिएट करने वाली बात होती है, ठीक है। ऐसे भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके चलते कम्युनल टेंशन वहाँ चलती है, क्योंकि देखो वहाँ उस एरिया में ट्राइबल लोग रहते हैं, ट्राइबल क्या कोई भी लोग रहो, अगर उनकी उनके गांव का नाम अगर डॉक्यूमेंट्स में बदल करके लिखा जाता है तो वो लोग फिर उस चीज़ को लेकर के चिढ़ेंगे तो सही कि भाई ये आप अपनी तरफ से कैसे मनमानी कर रहे हो, तो वो चीज़ है। पर आपके लिए टास्क जो है वो बी आर ओ के लिए है, पढ़ना है थोड़ा ढंग से, ठीक है। फिर इसी पेज पे है लद्दाख और कारगिल के जो लोग हैं वो लगातार अपनी रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं कि आपने जम्मू एंड कश्मीर के पॉलिटिकल लीडर्स के साथ में तो बातचीत कर ली, हमारे साथ एंगेजमेंट क्यों नहीं कर रहे हो, पहला तो ये बात बोल रहे हैं। दूसरी चीज़, जिस तरीके से जम्मू एंड कश्मीर को आप लेजिस्लेटिव असेंबली देने की बात कर रहे हो, बोला हमें भी दो, तो ये डिमांड वहाँ पर बार बार हो रही है, ठीक है। तो इस मुद्दे को हम थोड़ा डिटेल में लेते हैं Explained page पे। चलिए अब हम आ गए Explained page पे, जहाँ पर बात हम करेंगे Leh और कारगिल की। वहाँ पर बहुत सारे ऐसे कारण हैं जहाँ जहाँ पर लद्दाख के जो करंट लीडर्स हैं वो लगातार करंट सिचुएशन को, करंट स्टेटस को लेकर के डिमांड कर रहे हैं। देखो 5 अगस्त 2019 को जम्मू एंड कश्मीर को डिवाइड कर दिया गया, स्टेट को यूटी में कन्वर्ट कर दिया और दो यूटीज़ बनाई गई, एक तो बन गया जम्मू एंड कश्मीर, दूसरा बन गया लद्दाख। आपको मैप दिखा देता हूँ मैं, ये देखो आपके सामने स्क्रीन है, ये पूरा जम्मू एंड कश्मीर हुआ करता था, जिसमें इधर वाला जो रीजन है ये इधर से आप डिवाइड कर लो इधर यूँ, और ये पोर्शन ये देखो अभी भी पाकिस्तान के अंडर में है, जिसको इसको हम पीओके बोलते थे और इसको बोल, ये रीजन है गिलगिट बाल्टिस्तान वाला रीजन। तो ऐसे में अभी 2019 में जब जब रीऑर्गेनाइजेशन हुआ है जम्मू कश्मीर का, उसके बाद में ये जो कलर दिखाई दे रहा है आपको ये वाला, तो ये तो हो गया Jammu and Kashmir union territory, और ये जो ग्रीन ग्रीनिश कलर जो दिखाई दे रहा है वो हो गया कार ये लद्दाख। अब लद्दाख में दो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं, वो आप देख सकते हो, एक तो Leh और एक ये कारगिल, ये दो इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अच्छा, एक सवाल का जवाब तो आपको यही मिल गया होगा कि पाकिस्तान के अंडर में जो गिलगिट बाल्टिस्तान वाला रीजन है वो किस टेरिटरी में हमने इंटीग्रेट किया है अभी, तो वो लद्दाख का ही पार्ट है, एक तो आप ये ध्यान रखोगे। यहाँ पर इसी में आप देख सकते हो इंडस रिवर का जो नेटवर्क है, शोक रिवर, यहाँ पेंगोंग शो रिवर, ये लेक यहाँ पर जिसमें 75% तो वो चाइना की तरफ है, बाकी हमारे शो मुरुरी, ये देखो ये थोड़ा बहुत मैप जब भी देखो इसी तरीके से देखा करो आप लोग, ठीक है। एक चीज़ के साथ में तीन चार चीज़ें एडिशनल देखा करो, तब जा कर के अच्छे से प्रिपरेशन होती है मैप की। ओके, आगे चलते हैं फिर वापस न्यूज़ पे। तो रीऑर्गेनाइजेशन जब हुआ था तो उस टाइम पे बड़ी आशाएं थी और डिमांड भी लगातार कर रहा था लद्दाख अपनी तरफ से कि हमें सेपरेट होना है, जम्मू कश्मीर में हम सबॉर्डिनेट के तौर पे काम करते हैं, हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें सेपरेशन चाहिए, जिससे कि हम हमारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट इंश्योर कर सकें, हम हमारे लोगों की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको पूरा कर सकें, लैंड राइट्स दे सकें उनको, वो सारी चीज़ें। तो इन चीज़ों को लेकर के अभी डिमांड लगातार हो रही है कि देखो स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन हुए आज दो साल होने को आए, पाँच अगस्त को दो साल हो जाएंगे, तो बोलो उसके बावजूद अभी तक भी कोई सुध अच्छे से ली नहीं जा रही है। पहले कम से कम हम जम्मू कश्मीर के अंडर आते थे तो श्रीनगर जाकर के हमारी डिमांड्स तो पूरी करवा लिया करते थे, पर आज तो पूरा मुद्दा आ गया यूटी के तहत जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव है, ब्यूरोक्रेट्स हैं, बोला उनके हाथ में सारी पावर चली गई, तो अब उन्हें हमें कांटेक्ट करना पड़ता है। तो बोला हमें अभी भी एलिनिएशन का ही सामना करना पड़ रहा है। एक तो ये मुद्दा आ रहा है। दूसरी चीज़ कि कारगिल जो हमने देखा, कारगिल में शिया पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो वो ये कहते हैं कि भाई शिया पॉपुलेशन, अब कारगिल को मर्ज किस में किया, लद्दाख में। अब लद्दाख में देखो बुद्धिस्ट मेजॉरिटी है, अब बुद्धिस्ट मेजॉरिटी के सामने कारगिल की जो शिया कम्युनिटी के मुस्लिम्स हैं ये कहते हैं कि हम माइनॉरिटी में आ गए तो हमें भी थोड़े राइट्स और ज़्यादा प्रोवाइड करो। ऐसे अलग अलग डिमांड आ रही है। देखो यहाँ पर कि Buddhist majority of the Leh के सामने हम उनके सामने माइनॉरिटी कंसिडर होने लगे, मार्जिनलाइज्ड होने लग गए, तो हमारी डिमांड जो है वो पूरी की जाए। पहले जम्मू एंड कश्मीर लेजिस्लेचर में लद्दाख से चार एमएलए जाया करते थे, तो ऐसे में रिप्रेजेंटेशन अच्छा खासा था। अब बोल रहे हैं कि अब तो जब से यूटी में कन्वर्ट हुआ लद्दाख तब से केवल एक एमपी जाता है, ठीक है, वो भी एमपी के जाने के बाद में सारी पावर किसके हाथ में आ गई, यूनियन टेरिटरी की ब्यूरोक्रेसी में।
आज जम्मू एंड कश्मीर के पास में देखो तो असेंबली की बात की जा रही है कि हाँ असेंबली दे देंगे उनको, जल्दी ही देंगे, पर लद्दाख के बारे में ये बातचीत ही नहीं की जा रही। दूसरा इनको डर क्या है कि लद्दाख में अब जैसे जैसे टाइम बीतेगा तो हो सकता है कि और ज़्यादा एलिनिएशन का सामना करना पड़े, खुद को ही वहाँ पर हो सकता है अधिकार खोने पड़ जाएँ, उनको डर है। दूसरा डिग्निटी लूज ना हो जाए कहीं कि हाँ हमारी आइडेंटिटी पर भी कहीं सवाल उठने लग जाएं, उनका कल्चर का इशू है, लैंग्वेज है उनकी डिस्टिंग्विश एकदम अलग, उनका डेमोग्राफी चेंज नहीं करना चाहते वो लोग, हर कोई नहीं चाहता अपने एरिया की डेमोग्राफी को चेंज होते हुए। और दूसरा पॉलिटिकल डिसएम्पावरमेंट अगर लगातार होता रहता है तो ये मुश्किलें पैदा कर देगा लोगों के लिए। तो बोला हमें पॉलिटिकली एम्पावर करो, ये डिमांड की जा रही है। देखो वैसे तो हिल डेवलपमेंट काउंसिल है वहाँ पर, Leh and Kargil have separate autonomous hill development council, Leh की अलग है और कारगिल की अलग है कि हाँ जी ऑटोमेटिकली आप अपने लिए कुछ डिसीजंस ले सकते हो जिनके तहत वो काम कर सके। तो इसमें देखो Ladakh autonomous hill development council act 1997 का आया हुआ है, जिसमें दोनों को सेपरेट सेपरेट लेजिस्लेटिव सॉरी ये डेवलपमेंटल काउंसिल दी हुई है कि आप अपने हिसाब से काम कर सकते हो। इससे क्या है कि काउंसिल का देखो इलेक्शन भी होता है, उसमें एग्जीक्यूटिव की पावर है वो भी अलॉट की हुई है, उनके उनको लैंड ऑक्यूपाई करने की पावर भी दी हुई है। पर अभी क्या है, सारा का सारा हैंडओवर किसके हाथ में चला गया, सारी पावर अभी किसके हाथ में चली गई। ये सिचुएशन कब थी, जब जम्मू एंड कश्मीर एक स्टेट था और उसका पार्ट था लद्दाख। अब सेंटर के हाथ में सब कुछ चला गया, तो बोले यहाँ तक कि पार्किंग की फ़ीस पहले हमारे खुद के लोग इकट्ठे करते थे, अब वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाती है। टैक्सेस की बात करो जो शॉप्स पे लगते थे, बोलो वो भी आज यूटी में वहाँ जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो कलेक्ट करके सेंट्रल गवर्नमेंट तक पहुंचा देते हैं। बोले रियल पावर तो यूटी की एडमिनिस्ट्रेशन में चली गई है। तो ऐसे में हमें थोड़ा सा और पावर की ज़रूरत है। और जो मेन डिमांड आ रही है वो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की जो सिक्स्थ शेड्यूल है, जिसमें अभी तक आर्टिकल 224 ए के तहत आसाम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में कुछ रीजन्स को ऑटोनॉमस ट्राइबल रीजन डिक्लेयर करके और उनको केवल कह सकते हैं कि आप पढ़ते हो लक्ष्मीकांत में उसे क्या क्या रखा है कि इस रीजन के अंदर मिनिमम इंटरवेंशन रहेगा सरकारों का, यहाँ के जो लोकल ट्राइबल लोग हैं वो ही अपनी कानून बनाएंगे और वो ही यहाँ पर रूलिंग करेंगे, ऐसे करके उनको ऑटोनॉमस ट्राइबल रीजन डिक्लेयर किया हुआ है। तो यही डिमांड लद्दाख में की जा रही है कि हमें आप इसी तरीके से सिक्स शेड्यूल में ही प्रोविज़न दे दो, जैसे कि असम में बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल आपने स्टैब्लिश कर रखी है। तो ये चीज़ डिमांड की जा रही है इनके द्वारा। तो मेन जो डिमांड आ रही है वो है सिक्स शेड्यूल में एंट्री के लिए, ठीक है। सिक्स शेड्यूल, फिफ्थ शेड्यूल के बारे में आप ज़रूर देख लेना। फिफ्थ शेड्यूल में तो देखो दस स्टेट्स के ट्राइबल रीजन आते हैं और उन दस स्टेट्स के नाम ज़रूर देख लेना कौन कौन से हैं। और सिक्स शेड्यूल की बात करो तो एटीएम मशीन, ठीक है, एटीएम मशीन, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, ये पांच, चार स्टेट्स, ठीक है। और बोडोलैंड टेरिटोरियल काउंसिल ये किस में आती है? असम में ही आती है, सिक्स शेड्यूल के तहत ही। तो ऐसी कुछ डिमांड इनके द्वारा की जा रही है। अब देखने वाली बात है क्या होता है क्या नहीं। मीटिंग्स तो चल रही है लगातार, और वहाँ पर जो डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है कमेटी का, उस कमेटी के चेयरमैन है अभी minister of state, minister of state Reddy Reddy करके उनका नाम है, वो वहाँ पर जाएंगे अपनी लीडरशिप में। अब देखते हैं, देखो ये रहा मिनिस्टर ऑफ स्टेट रेड्डी, वैसे नाम तो शुरू में भी आ गया था इनका, बहुत बार आ रहा है इस पूरे आर्टिकल में, बट ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट, हाँ लद्दाख से रिलेटेड है, ऐसे में पूछा जा सकता है कि हाँ रेड्डी कमेटी रिसेंटली न्यूज़ में थी, किससे रिलेटेड है, तो लद्दाख से रिलेटेड है, लद्दाख में जो भी डिमांड की जा रही है उनके द्वारा। देखो करगिल में जो रहते हैं शिया कम्युनिटी के लोग, वो भी डिमांड कर रहे हैं लगातार, ठीक है, उसके लिए वहाँ की लोकल पार्टीज़ हैं वो भी लगातार मेहनत कर रही हैं। दूसरी तरफ आप जानते हो कि हम हमने मैप देखा था कि पाकिस्तान की तरफ, पाकिस्तान ने जो ग्रैब कर रखा है गिलगित बाल्टिस्तान, वहाँ पर सकारदू करके एक एरिया, एक जगह है, उसका कारगिल साथ, कारगिल के साथ में लिंक स्टैब्लिश करने के लिए भी डिमांड की जा रही है शिया कम्युनिटी ऑफ कारगिल के, कारगिल के द्वारा कि आप वहाँ पर रोड स्टैब्लिश करो जिससे कि हम आना जाना हमारे रिश्तेदारों के साथ में मेंटेन कर सकें। दूसरा ये डिमांड भी की जा रही है कि आपने हमें यूटी तो बना दिया, कोई बात नहीं है, पर आर्टिकल 35 जिसमें वहाँ पर डोमिसाइल राइट्स थे वो, और आर्टिकल 370 जिसमें स्पेशल स्टेटस दिया हुआ वो था जम्मू एंड कश्मीर को, बोलो उनको रीस्टोर कर दो, चाहे हाँ हमें अभी फ़िलहाल लेजिस्लेचर भी दे दो और स्पेशल स्टेटस भी दे दो, चाहे जम्मू कश्मीर को रीइंटीग्रेट मत करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर वही बात है, डिमांड लगातार यही है। अब देखते हैं क्या आउटकम निकलता है क्या नहीं निकलता, अलग अलग डिमांड है, पर जो मेन जो चीज़ें थी वो हमने देख ही ली है यहाँ पे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि चाइना अपने न्यूक्लियर ऑप्शंस को लगातार बढ़ता बढ़ाता चला जा रहा है, और ये चीज़ नोटिस की गई है सैटेलाइट इमेजेस के द्वारा, और यूएसए के रिसर्चर्स ने इसको आइडेंटिफाई किया है। और पर्टिकुलर ये एरिया है जहाँ पर ये हुआ है काम, या चाइना अभी जो डेवलपमेंट कर रहा है वो है गोबी डेजर्ट में, ठीक है, गोबी डेजर्ट मंगोलिया और चाइना के बीच में लोकेटेड है, और ये यूमिन सिटी है वहाँ पर, उसके आसपास में है गांसू प्रोविंस में, ठीक है। तो ये एरिया बड़ा इंपॉर्टेंट है कहाँ पर ये डेवलपमेंट किया जा रहा है, यूमिन, गोबी डेजर्ट, गांसू, ये प्रोविंसेस ये चाइना की हैं, ठीक है। न्यूक्लियर प्रोग्राम को लगातार बढ़ा रहा है चाइना, ठीक है। इसके अलावा एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो कि अभी तक जितनी भी ट्रीटीज़ हुई हैं, जिसमें आप देख सकते हो कि जो नेगोशिएशंस हुए हैं न्यूक्लियर वेपन को लेकर के, बोलो उसमें अभी तक इन्वॉल्वमेंट यूनाइटेड स्टेट्स, यूएसएसआर और रशिया का ही रहा है। बोलो अब चाइना लगातार अपनी अगर कैपेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ कर रहा है तो ऐसे में हमें ज़रूरत है कि चाइना को भी उन नेगोशिएशंस में लाया जाए। ये बात देखो डोनाल्ड ट्रंप ने भी कही थी, और ये बात अब फिर से अब आपके लिए छोटी सी टास्क यहाँ से अगर निकालें तो वो ये है कि कौन-कौन से न्यूक्लियर ट्रीटी साइन हुई हुई है यूएस और रशिया के बीच में या यूएस और यूएसएसआर के बीच में। कोल्ड वॉर एरा के टाइम पे यूएसएसआर हुआ करता था, डिसइंटीग्रेट हो गया, कोल्ड वॉर एंड हो गया, अब रशिया उसकी लेगेसी को कंटिन्यू कर रहा है, ठीक है। तो अभी देखो जो बाइडन ने और साथ में रशियन जो व्लादिमीर पुतिन है उनके बीच में भी बातचीत हुई है जिनेवा में, तो उन्होंने भी कहा है कि हाँ हम न्यूक्लियर डील को रिवाइव करेंगे। तो आप ज़रूर देखना एनसीईआरटी की जो world economics sorry world politics वाली जो बुक है ना ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी, उसमें ये चैप्टर में पूरा डिटेल दिया हुआ है, ज़रूर पढ़ पढ़ लेना उनको, ठीक है, जो भी ट्रीटीज़ है वहाँ पे। नेक्स्ट आ जाता है, देखो यूनाइटेड स्टेट्स में नया बिल लाया जा रहा है जिसमें परमानेंट रेजिडेंसी की बात की जा रही है वीज़ा होल्डर डिपेंडेंसी के ऊपर। अब देखो होता क्या है कि यूएसए की जो कंपनीज हैं वो बाहर से सस्ते में लेबर को हायर करती है, जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनको हायर करती है। तो ऐसे में जैसे कि एच वन बी वीज़ा ले लिया, एल वन, ई वन, ये वीज़ा या ई टू लेकर के जो वीज़ा लेकर के जो वर्कर्स जाते हैं यूएसए में, ठीक है, तो उनके जो डिपेंडेंट्स है, डिपेंडेंट का मतलब छोटे बच्चे, उनकी उम्र जैसे ही इक्कीस साल होती है ना तो उनको सेल्फ डिपोर्ट करना पड़ता है, यूएसए से बाहर आना पड़ता है। तो इस चीज़ से क्या हो गया कि उन बच्चों की एजुकेशन सब कुछ वहाँ पे हो रही है, फिर भी उसके बावजूद उनको जैसे इक्कीस साल होता है तो उनको छोड़ना पड़ता है यूएसए। तो उस चीज़ को करेक्ट करने के लिए बाई पार्टीशन बिल इंट्रोड्यूस किया गया है यूएसए की कांग्रेस में। इसका मतलब हो गया दोनों पार्टी के लीडर्स वहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, डेमोक्रेट्स भी हैं तो रिपब्लिकन्स भी हैं। ऐसे में देखो बहुत सारे इंडियन चिल्ड्रन जो अपने माता पिता के साथ में जाते हैं और उनको इक्कीस साल के बाद में जैसे अपने घरों को छोड़कर जाना होता है तो अब वो चीज़ें नहीं होगी, इसके लिए ये बिल लाया गया है। इसका बिल का नाम है द अमेरिका चिल्ड्रन एक्ट, ठीक है, जिसको रिप्रेजेंटेटिव लॉ मेकर हैं एक डेबोरा रॉश, उनके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है। तो ये मेन जो मुद्दा है वो अगर आपकी समझ में आ गया है तो कंटेक्स्ट यही है, ठीक है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि टेक्निकल कंपनियां जैसे ये गूगल हो गई, फेसबुक हो गई, ये क्या है यहाँ से इंडिया से इंजीनियर्स को इनको हायर करके लेके जाती है, तो ऐसे में उनके लिए प्रॉब्लम थोड़ी सी कम हो पाएंगी, ये चीज़ बताई जा रही है। आगे चलते हैं। फिर एक छोटी सी न्यूज़ ये है कि जो प्रोमिनेंट वुमेन है इंटरनेशनली जिनको नाम जानते हैं, तो दो सौ के लगभग प्रोमिनेंट वुमेन जो कि इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट डिग्निटीज़ हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ हैं, उन्होंने जो कि जो एक्टर हैं, जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने फेसबुक, ट्विटर, टिकटॉक, गूगल, ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है ना, इनके सीईओज़ को लेटर लिखा और ये कहा है कि सेफ्टी ऑफ वुमेन को आप प्रायोरिटाइज़ करो, कि आपके प्लेटफॉर्म्स पर अगर कुछ भी गड़बड़ हो रही है तो आप उनकी जिम्मेदारी लो और उनको सही करो। तो ये अपने आप में बहुत ही अच्छी बात है। और ये कि लेटर साइन किया गया है दो सौ के लगभग प्रोमिनेंट इंडिविजुअल वुमेन्स के, वुमेन ने, ठीक है। तो इसमें नाम दिए हुए, नाम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हाँ वुमेन एम्पावरमेंट के लिए एक एग्जाम्पल और ऐड हो गया है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, जिसमें आप देख सकते हो कि डायना एबॉट ये फर्स्ट ब्लैक वुमन है जो कि ब्रिटेन की पार्लियामेंट में एंटर हुई थी इलेक्शन के बाद में, ठीक है। तो इन, ये भी इंक्लूडेड है उसमें, और भी बहुत सारी पर्सनैलिटीज़ हैं जिनके नाम आप यहाँ पे देख सकते हो। आगे चलते हैं, फिर हम आ गए इकोनॉमी page पे। इकोनॉमी page पे देखो ये बोला जा रहा है कि हाई वैल्यू सेक्टर की अगर बात करें तो अब लगातार एक्सपोर्ट जून में राइज हुआ है। देखो एक तो हमारे जो कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, उनके द्वारा स्टेटमेंट ये आ रहा है कि अभी जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन हो रहा है ना सिस्टम का, वैसे वैसे कुछ कंपनियां वायलेट कर रही हैं एफडीआई नॉर्म्स को। तो ऐसे में बोलो उन पर लगाम लगानी हमारे लिए ज़रूरी है, और उसमें मेन है ई कॉमर्स सेक्टर। तो बोलो उसके लिए हम जल्दी ही रेगुलेशन और अच्छे से लेके आएंगे। और अभी एक्सपोर्टेड गुड्स की बात करूँ तो 95.36 बिलियन डॉलर का हो गया अप्रैल जून में। तो ये देखो डेटा यहाँ पर ये क्वार्टरली है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ से हमें क्या देखना है, इकोनॉमिक सर्वे की समरी आ चुकी है, डाउनलोड कर लेना विजन IAS की या कोई सी भी आपके पास में अवेलेबल हो। उसमें आप देखना कि पिछले पाँच सालों में India ने क्या एक्सपोर्ट किया है। India का कोई भी कमोडिटी में फर्स्ट नंबर अगर है एक्सपोर्ट में तो उन कमोडिटीज़ के नाम लिख लो, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ट्रेंड पूछती है UPSC कि पिछले पाँच सालों में जो India से गुड्स का एक्सपोर्ट है वो राइज हुआ है, पिछले पाँच सालों में नेट एक्सपोर्ट डिक्लाइन हुआ है, वो चीज़ें हैं ना, उन पे क्वेश्चन आते हैं। तो आप यहाँ से आइडिया लो और पहुँच जाओ कहाँ पे, इकोनॉमिक सर्वे पे, देख ही लेना, चूकना मत। इसके अलावा एक जो बताई थी मैंने बॉडी, उसके बारे में आपको देखना है, सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के बारे में। ये डील किस किस के बीच में, डील हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये रेगुलेटरी बॉडी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप जरूर पढ़ोगे। ओके, नेक्स्ट न्यूज़ है, देखो India ने OECD और G20 countries का जो मेन मुद्दा है वो है टैक्स पे डील करना, कि इंटरनेशनली अब जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन हो रहा है इकोनॉमीज़ का, तो बोले लगाम लगानी बड़ी मुश्किल हो रही है इन कंपनियों पे, इनकी वर्थ तो लगातार बढ़ रही है और टैक्स ये पे करती नहीं है। तो ऐसे में कंसेंसस एग्रीमेंट हो सकता है अक्टूबर में आ जाए और India इस चीज़ को सपोर्ट कर रहा है। तो देखो OECD की बात करें तो OECD में एक फ्रेमवर्क चलता है जिसका नाम है inclusive framework on base erosion profit shifting. इसमें काम क्या है, बेस इरोजन। इसका तरीका क्या होता है, देखो मान लो कोई कंपनी है, उसने मॉरिशस में अपना ऑफिस ओपन कर लिया, हेडक्वार्टर। अब मॉरिशस के साथ में India का एग्रीमेंट हो रखा है कि हाँ जी हम डबल टैक्सेशन को अवॉइड करेंगे, ठीक है, डबल टैक्सेशन अवॉइड एग्रीमेंट ये हो रखा है। अब ये मॉरिशस में कंपनी ने अपना स्टैब्लिश क्यों किया अपना हेडक्वार्टर, वो कंपनी चाहे यूएस की है, यूके की है, कहीं की भी हो सकती है, क्योंकि मॉरिशस में टैक्स बहुत कम है, टैक्स हेवन बोला जाता है। तो इससे क्या हो गया, मॉरिशस में उन्होंने अपना ऑफिस खोल दिया। अब यहाँ पर वो यहाँ की नेटिव कंपनी हो गई, तो अब यहाँ पर उस कंपनी के ऊपर टैक्स लगेगा बहुत ही कम।
अब वो कंपनी India और यूएसए के, India और मॉरिशस के बीच में जो एग्रीमेंट है उसके बेसिस पे वो इन्वेस्टमेंट ले जा करके करेगी India में। अब आप देखो कि India में तो पैसा कमाया और वो पैसा लेकर ला करके कहाँ डाल देगी वो, मॉरिशस में। अब India और मॉरिशस के बीच में क्या हुआ है, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट। तो इस एग्रीमेंट का फ़ायदा उठा लेगी ये कंपनी कि भाई India में तो हमें पाँच परसेंट टैक्स देना पड़ता है, पंद्रह परसेंट, और मॉरिशस में केवल दो परसेंट से काम चल रहा है, तो वो सारा का सारा फ़ायदा यहाँ पर शिफ्ट कर देंगी। तो ये क्या हो गया कि यहाँ इन्होंने बेस को इरोजन कर दिया, पता ही नहीं है कहाँ की कंपनी है, और प्रॉफिट को India से शिफ्ट कर दिया मॉरिशस में, और अब ये टैक्स नहीं दे रही है। तो इस चीज़ को टैकल करने के लिए ओईसीडी ने एक फ्रेमवर्क तैयार कर रखा है और इसी फ्रेमवर्क के तहत ये जैसे जैसे इकोनॉमीज़ का डिजिटलाइजेशन हो रहा है ना, उसमें इन कंपनीज़ के ऊपर टैक्स लगाने के प्रोविज़न के ऊपर India ने अपना समर्थन दिया है कि हम सपोर्ट करेंगे, आप लेकर के आओ, नए फ्रेमवर्क पे डिबेट होने चाहिए। इसमें देखो दो पिलर्स पे काम चलेगा, इसके दो मेन कंपोनेंट होंगे इस टैक्स रूल के, जिसमें जो कि ट्रीटी शॉपिंग होती है ना, ट्रीटी शॉपिंग का मतलब देख लेते हैं, हाँ भाई दो कौन से दो कंट्रीज़ के बीच में ऐसी ट्रीटी हुई हुई है जिनके चलते हम फ़ायदा कमा सकते हैं, तो वो ऐसे कंट्रीज़ में जाकर के अपना हेडक्वार्टर खोल देते हैं। तो बोला इनको रोकने के लिए दो मेन कंपोनेंट्स पे काम किया जाएगा। पहला पिलर तो क्या है कि reallocation of additional shares of the profit of the market jurisdiction, ये देखा जाएगा कि फ़ायदा कहाँ पर शिफ्ट किया जा रहा है किसी भी कंपनी के द्वारा। दूसरा पिलर ये कि मिनिमम टैक्सेशन जरूर फिक्स किया जाएगा जिन भी पर्टिकुलर इश्यूज पे टैक्स लगाया जा सकता है, ठीक है। तो एक तो क्या हो गया कि प्रॉफिट शिफ्टिंग कहाँ जा रहा है, कहाँ कौन क्या उस कंट्री का इस नए टैक्सेशन सिस्टम है जिसमें पंद्रह परसेंट का हम बात करें ना, बार बार देखते हैं कॉर्पोरेट टैक्स फिक्स करने की बात की जा रही है, ये पंद्रह परसेंट के रिजीम को कौन मान रहा है? अगर वो मानने वाले कंट्रीज़ में से है तो चलो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और पता पड़ा है कि उन मानने वाले कंट्रीज़ में से नहीं है तो फिर उसके बाद में उसके ऊपर एक्शन लिया जा पाएगा। तो इसमें ऐसे में क्या हो गया, पहला पिलर तो which is about reallocation of the additional shares of the profit to the market jurisdiction, कि कहाँ पर ये कानून अप्लाई हो रहा है उसको देखा जाएगा और वहाँ पर ही प्रॉफिट शिफ्ट हो रहा है या किसी दूसरे देश में। दूसरा प्रोविजन क्या हो गया कि मिनिमम टैक्सेशन जो कि पंद्रह परसेंट की बातचीत हो रही है, अब देखते हैं फाइनल तो कितना होता है, और साथ में टैक्स रूल्स जो फाइनल हो रहे हैं उनको माना जा रहा है कि नहीं उस कंपनी के द्वारा, तो ये प्रोविजंस देखे जाएंगे। अब बात यह है कि अक्टूबर में मीटिंग है, तो देखो पॉइंट अब हमारे लिए काम का है ये ओईसीडी और जी ट्वेंटी के बारे में रिवाइज कर लो, छोड़ो मत इसको। फिर देखो इधर आ रहा है रिटेल और होलसेल को अब एमएसएमई सेक्टर के अंडर में डाल दिया है। तो ऐसे में जो प्रायोरिटी लेंडर लेंडिंग सेक्टर जो होते हैं, जैसे ये देखो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग जो कि आरबीआई के द्वारा गाइडलाइंस दी जाती है कॉमर्शियल बैंक्स को कि हाँ जी आपको अपनी लोन देने की जो कैटेगरी है ना उसमें प्रायोरिटी वाले सेक्टर में एमएसएमई को डाला हुआ है और उसी में रिटेल को और होलसेल को डाल दिया है। तो ऐसे में बोला है परेशानी नहीं होगी, लगभग ढाई करोड़ रिटेल और होलसेल ट्रेडर्स हैं वो फ़ायदे में आ जाएंगे इन नई गाइडलाइंस के बेसिस पे, ठीक है। और ये कमेंट इन्होंने कब किया था, जब ये एक मीटिंग को एड्रेस कर रहे थे, जो कि confederation of all India traders की थी। तो ये चीज़ बताई जा रही है। और आगे देखें तो यहाँ पर देखो कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र चाइनीज़ कंपनीज के साथ में करने की बात के लिए अप्रूवल सेंट्रल गवर्नमेंट ने दे दिया, तो उसने उसको DPIIT ने देखो अपोज कर दिया। तो मुद्दा क्या है वो तो देखो ऐसा है कि गलवान क्लैश हुआ था पिछले साल, तो ऐसे में department of economic affairs finance ministry में उन्होंने जुलाई के टाइम पे जब ये क्लैश हुआ था गलवान वाला, जिसमें हमारे 20 शहीद जवान शहीद हो गए थे, तो उसमें अमेंडमेंट लाया गया था जनरल फाइनेंशियल रूल्स में, और क्या कह दिया था कि India जिन कंट्रीज़ के साथ में बॉर्डर शेयर करता है उन कंट्रीज़ से आने वाली कंपनीज़ का पार्टिसिपेशन अगर India में इंश्योर करना है तो उसका एक प्रॉपर स्क्रूटनी की जाएगी और एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जब तक अप्रूवल नहीं देगी तब तक वो कंपनियां यहाँ के India में बिजनेस नहीं कर सकती। आपको पता है एफडीआई के लिए कि चाइना से अगर एफडीआई आएगी तो रेगुलेशन करने के लिए ऐसे प्रोविजन किए गए थे, पर फिर बाद में पता पड़ा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ छूट दे दी थी उन सभी बिडर्स को या दूसरे नेशंस के कंट्रीज़ को, पाकिस्तान और चाइना को छोड़ करके, कि हाँ जी वो एंगेज कर सकते हैं। तो बात क्या हो गई कि अब यहाँ पर चाइनीज़ कंपनीज को भी थोड़ा सा एक्सेप्शन देने की बात कर दी गई थी इस टाइम पे। तो इस चीज़ को लेकर के अभी DPIIT, that means department of promotion of industrial industry and internal trade, इन्होंने ये कहा है कि जो आपने फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर है, बोले एक्सपेंडिचर है, इकोनॉमिक अफेयर नहीं सॉरी, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर है, उसके डिसीजन को हम थोड़ा सा क्वेश्चन करते हैं कि चाइनीज़ फर्म्स जो इंडियन टेक्नोलॉजी फर्म्स के साथ में एंगेज कर रही हैं और टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र हो रहा है इनके बीच में, तो बोला हमारे लिए सिक्योरिटी के लिए थ्रेट हो सकता है, क्योंकि रूल्स आपने जो डिक्लेयर किए थे पिछले साल उनका वायलेशन हो जाएगा नहीं तो। ये देखो transfer of technology TOT pact Chinese entity और इंडियन एंटिटी के बीच में, तो उसके ऊपर सवाल उठाया गया। अब देखते हैं आगे तो क्या मुद्दा होता है। ये देखो आपने DPIIT ने क्या किया, रजिस्ट कर दिया, रोका कि ब्लैंकेट एग्जम्पशन मत दो कि आपने अप्रूवल ही दे दिया कि हाँ जी आराम छूट दे दी कंपनियों को कि हाँ इंडियन कंपनीज के साथ में एंगेज करो, ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी कर सकते हो। नहीं, आप वहाँ पर प्रॉपर वे में स्क्रूटनी होनी चाहिए, नहीं तो हमारे लिए रिस्की हो सकता है। ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। बाकी तो देखो और तो कुछ इतना इंपॉर्टेंट मुझे लग नहीं रहा है, ठीक है। और स्पोर्ट्स पेज पे देख लेते हैं क्या है, कुछ देख लेते हैं काम की अगर कोई चीज़ होती है तो। देखो India में पहली बार, यहाँ से आप देख सकते हो, पहली बार 1988 के बाद में जो डबल्स का गेम होता है ना टेनिस में, उसमें केवल वुमेन्स की टीम जाएगी, मेल टीम नहीं जा रही है, ये बताया जा रहा है, ठीक है। India के अगर टॉप मैन डबल्स स्पेशलिस्ट की बात करें तो रोहन बोपन्ना है, दिविज शरण है, ये भी फेल हो गए हैं कि अभी जो कट ऑफ जो था कि हाँ टोक्यो ओलंपिक्स में वो क्वालिफाई कर सके, वो पास नहीं हो पाए। तो अभी फ़िलहाल तो देखो वुमेंस डबल की बात करें तो सानिया मिर्ज़ा और उनके साथ में अंकिता रैना ये पार्टिसिपेट करेंगी, जो कि डेब्यू करेंगी, ठीक है, ओलंपिक्स के अंदर अंकिता रैना। तो तो ये उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद में पहली बार हो रहा है, ध्यान रखेंगे आप इस चीज़ों को। और तो देखो कुछ इंपॉर्टेंट मुझे लगा नहीं। बाकी ये देखो इधर मैरिजुआना एक ड्रग है, बेसिकली हमने तो ड्रग बता रखा है, बाकी कनाडा कैनेबिस भी बोला था, कैनेबिस मैरिजुआना, ठीक है, ये एक तरीके से साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस कंसिडर की जाती है India में तो, ठीक है, जबकि कनाडा, उरुग्वे, साउथ अमेरिकन कई कंट्रीज़ ने तो इसको अप्रूव कर रखा है कि हाँ आराम से यूज़ किया जा सकता है इसको, ठीक है। तो ऐसे में सौ मीटर की जो रेसिंग में पार्टिसिपेट करने वाले इंडिविजुअल जिसका नाम है कैरी रिचर्डसन, ठीक है, जिसकी उम्र इक्कीस साल, तो वो टोक्यो ओलंपिक में जाने वाली थी पर उसके ऊपर सैंक्शन लगा दिया गया है। तो ये देखो यहाँ पे है, थोड़ा सा ध्यान रखें आप। और देखता कौन है, world anti doping agency वाडा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एजेंसी, इसके बारे में ज़रूर पढ़ लेना, ठीक है। और मैरिजुआना परफॉर्मेंस कैसे एनहेंस करती है, ये देखो कैनेबिस, ये क्या होता है, दिमाग को बिल्कुल पागल कर देती है, एकदम फ्री कर देती है, एंजाइटी नहीं होती, पेन फील नहीं होता, दर्द नहीं होता, नशा होता है इससे। तो ऐसे में क्या होता है, रिस्क टेकिंग जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो इंक्रीज हो जाती हैं। तो एक परफॉर्मेंस फिर स्पोर्ट्स में तो देखो फिजिकल परफॉर्मेंस और मेंटल दोनों है होने को तो, पर फिजिकल परफॉर्मेंस अगर इंक्रीज होती है तो मेंटली ऑटोमेटिकली एक इंडिविजुअल अपने आप को एम्पावर्ड फील करता है, तो वो और अच्छा परफॉर्म कर देता है। तो ऐसे में basket play basketball players, football players, बहुत लोग ऐसे मिल जाते हैं और फोकस भी बहुत अच्छा हो जाता है बोले इसके लेने के बाद में। ये देखो आप यहाँ पे, तो ऐसे में ये जो साइकोट्रॉपिक और ये जो सब्सटेंसेज हैं इनके बारे में एक बार थोड़ा देख लेना, एक्ट भी हमारे यहाँ पर अवेलेबल है। और ट्वेल्थ की बुक है जो बायोलॉजी वाली बुक बताई थी ना, उस बुक में ये इस इन चीज़ों के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। अब चलते हैं वो राजस्थान की एक न्यूज़ बच रही है वो देख लेते हैं। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत जी ने ये कहा है कि हमारे यहाँ पर बहुत पोटेंशियल है जो भी रिन्यूएबल एनर्जी की बात की जाए उसमें, तो लगभग पोटेंशियल कितना है, दो पॉइंट सात लाख मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का सोलर और विंड एनर्जी दोनों को मिला करके। राजस्थान में सोलर एनर्जी पॉलिसी दो हज़ार उन्नीस और solar wind hybrid energy policy दो हज़ार उन्नीस दोनों काम कर रही हैं पहले से। इसके अलावा अगर स्टेट की बात करें तो स्टेट लीड लीड करना चाहता है, और सोलर पावर की इनकी बात की जाए तो टारगेट है दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक आने का कि हम अचीव करेंगे सोलर पावर के बेसिस पे तो तीस हज़ार मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन। विंड की बात करें तो पचहत्तर सौ मेगावाट और हाइब्रिड एनर्जी की और विंड की दोनों की मिला करके पचहत्तर सौ मेगावाट। तो ऐसे में सोलर का पोटेंशियल अच्छा खासा है तीस हज़ार मेगावाट का। तो ये कुछ चीज़ें हैं ये जो आपके काम आ सकती है, आप ज़रूर देखना। इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख करोड़ तक का अट्रैक्ट करने की बात की जा रही है, जिससे कि इन्वेस्टमेंट आ जाएगा। और राजस्थान देखो वैसे भी गर्मी बहुत अच्छी पड़ती है, सूरज अच्छा खासा रहता है, एकदम क्लीन एटमॉस्फेयर है।
ज़्यादा क्लाउड्स का इशू नहीं रहता, छोड़ के मानसून को, ठीक है। तो देखो डिस्कशन में इतना ही है, वीडियो थोड़ा लेंदी हो गया और मैं लेट भी हो गया वीडियो डालने में, बट कोई नहीं, देख लो आप। Thank you.